Hello everyone, welcome back to this channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ग्रामर का एक अनदर टॉपिक जो कि है Pronoun. Pronoun बच्चों को ग्रेड वन में भी पढ़ाया जाता है, ग्रेड टू में भी बच्चों को Pronoun से इंट्रोड्यूस करते हैं, उसकी डेफिनेशन लर्न कराई जाती है। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी बच्चों को Pronoun से हम किस तरह से इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, उसके क्या एग्जाम्पल्स होते हैं एंड उन एग्जाम्पल्स का हम कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। एंड साथ ही साथ मैं आपके साथ कुछ प्रैक्टिस वर्कशीट शेयर करूंगी जिनके थ्रू आप इजीली बच्चों को घर पर Pronoun की प्रैक्टिस करा सकते हैं। सो प्लीज़ वीडियो को एंड तक वॉच करना। अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर जरूर करना। सबसे पहले हम देखते हैं Pronoun क्या है या उसकी क्या डेफिनेशन है। A pronoun is a type of word that replace a noun. Pronoun वो वर्ड्स होते हैं जो कि नाउन को रिप्लेस करते हैं। अगर आपने बच्चों को नाउन टॉपिक नहीं पढ़ाया है तो पहले आप बच्चों को नाउन से इंट्रोड्यूस करें, आफ्टर then आप बच्चों को Pronoun से इंट्रोड्यूस करें। नाउन क्या है, उसकी क्या डेफिनेशन है, क्या एग्जाम्पल्स हैं, किस तरह की प्रैक्टिस वर्कशीट्स का आप यूज़ करके बच्चों को नाउन से इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, इस पर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया हुआ है। अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड ऊपर आई बटन पर लिंक मिल जाएगा, आप उसे जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपने बच्चों को नाउन पढ़ा दिया है, आफ्टर then आप बच्चों को Pronoun से इंट्रोड्यूस करें एंड इस तरह से आप बच्चों को ईजिली समझा सकते हैं कि जो भी नाउन वर्ड्स होते हैं उनके प्लेस पर हम जिन भी वर्ड्स का यूज़ करते हैं उन्हें हम Pronoun कहते हैं। सिंपल एंड ईजी वर्ड्स में इस तरह से भी आप बोल सकते हैं, a word used in place of noun. It means noun के प्लेस पर हम जो भी वर्ड्स यूज करते हैं उन्हें हम Pronoun कहते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे he, she, it, I, you, they and we. In words का यूज करके बच्चों को ग्रेड वन में Pronoun से इंट्रोड्यूस किया जाता है एंड इन्हीं Pronoun वर्ड्स के साथ बच्चों को प्रैक्टिस कराई जाती है। जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया है, राम लाइक्स टू प्ले। यहाँ पर राम जो दिया है वो एक नाउन है जिसके अबाउट हम बात कर रहे हैं, वो एक नाउन है, तो यहाँ पर नाउन दिया हुआ है राम। इस नाउन के प्लेस पर हम किस Pronoun वर्ड का यूज कर सकते हैं, क्योंकि अभी हमने देखा a word used in place of noun, noun के प्लेस पर जिन वर्ड्स का यूज करते हैं उन्हें हम Pronoun कहते हैं। तो इस नाउन के प्लेस पर हम कौन सा वर्ड यूज कर सकते हैं, यहाँ पर हम यूज करेंगे ही, तो इसमें यहाँ पर आ जाएगा ही लाइक्स टू प्ले। इस तरह से नाउन के प्लेस पर जिस वर्ड का यूज किया जाता है उसे हम Pronoun कहते हैं। अगर जैसे यहाँ लिखा है राम लाइक्स टू प्ले, अगर यहाँ पर एक और सेंटेंस लिखा होता Ram is in grade one, तो यहाँ पर हम अगेन राम का यूज नहीं करेंगे, हम यहाँ पर लिख सकते हैं राम लाइक्स टू प्ले, लेकिन अगेन हम राम का यूज नहीं करेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे ही। तो यहाँ पर आएगा Ram likes to play, he is in grade one. तो इस तरह से जब भी कोई सेंटेंस, लॉन्ग सेंटेंस लिखा हो या कोई स्टोरी लिखी होती है तो वहाँ पर हम बार-बार किसी नाउन वर्ड का यूज़ नहीं करते हैं, उसकी जगह हम Pronoun वर्ड का यूज़ करते हैं। एंड इस तरह से यहाँ पर जैसे राम लिखा है तो यहाँ पर हम ही का यूज़ करेंगे। इस तरह से आप बच्चों को इजीली Pronoun से इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। कौन से Pronoun वर्ड्स होते हैं, किस तरह से आप एग्जाम्पल्स के फॉर्म में बच्चों को समझा सकते हैं, वो मैंने आपके साथ शेयर किया है। अब हम देखते हैं जो हमने Pronoun वर्ड्स पढ़े हैं इनका यूज़ हम किन नाउन को रिप्लेस करने के लिए कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर एक चार्ट बना हुआ है, यहाँ पर लिखा है Pronoun, यहाँ लिखा है is used for. जैसे यहाँ Pronoun में दिया है I and you both are pronoun. जैसे यहाँ पर हम आई का यूज कहाँ कर सकते हैं, I is used for a boy, a girl, a man and a woman.
आई का यूज़ हम खुद के लिए कर सकते हैं, चाहे वो बॉय हो, गर्ल हो, मेन हो या वुमन हो, तो वहाँ पर हम आई का यूज़ करते हैं। सेम ऐसे यू का यूज़ भी हम किसी बॉय, गर्ल, मेन और वुमन के लिए कर सकते हैं। नेक्स्ट है ही। ही का यूज़ हम कर सकते हैं only for a boy and a man, किसी भी बॉय या मेन के लिए हम ही का यूज़ करते हैं। शी का यूज़ हम करते हैं किसी भी गर्ल के लिए या वुमन के लिए। इट का यूज़ हम कर सकते हैं एनिमल्स के लिए, बर्ड्स के लिए, ट्रीज़ के लिए या नॉन लिविंग थिंग्स के लिए। कोई भी एनिमल, बर्ड, ट्रीज़ या नॉन लिविंग थिंग्स की जहाँ पर बात हो रही है वहाँ पर हम ईट वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है वी। वी का यूज़ हम कर सकते हैं मोर देन वन पर्सन के लिए बट इंक्लूडिंग अस। जब मोर देन वन पर्सन की बात हो रही हो बट उसमें हम भी इन्वॉल्व है या हम भी इंक्लूडेड हैं, वहाँ पर यूज़ करते हैं हम वी Pronoun का। एंड दे Pronoun का यूज़ हम वहाँ पर करते हैं जहाँ हम मोर देन वन पर्सन की बात कर रहे होते हैं या थिंग्स की बात कर रहे होते हैं, लेकिन हम उसमें इन्वॉल्व नहीं होते हैं। तो इस तरह से आप बच्चों को इजीली समझा सकते हैं। इस तरह से आप बच्चों को एक चार्ट बनाकर दे सकते हैं जिसमें इस तरह से आप बच्चों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। एंड आफ्टर देन आप बच्चों से पूछ सकते हैं, जैसे हम आई का यूज़ कहाँ करते हैं, यू का यूज़ कहाँ करते हैं, ही का यूज़ कहाँ करते हैं, शी का एंड अदर Pronoun वर्ड्स का हम कहाँ पर यूज़ करते हैं या किन नाउन्स के प्लेस पर हम इन Pronoun वर्ड्स का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से आप बच्चों को ईजिली प्रैक्टिस करा सकते हैं एंड ईजिली आप बच्चों को लर्न करा सकते हैं किन Pronoun वर्ड्स का यूज़ हम किन नाउन के प्लेस पर कर सकते हैं। इस तरह से इजीली आप बच्चों को Pronoun से इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, उसकी डेफिनेशन लर्न करा सकते हैं। इस तरह से आप एग्जाम्पल्स के साथ बच्चों को समझा सकते हैं किन Pronoun वर्ड्स का यूज़ हम कहाँ पर करते हैं। अब हम देखते हैं Pronoun से रिलेटेड कुछ प्रैक्टिस वर्कशीट्स जिसके थ्रू आपने जो टॉपिक पढ़ाया है उसका आप इजीली बच्चों को रिवीजन करा सकते हैं एंड प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the first practice worksheet. Write correct pronoun for the given nouns. यहाँ पर Pronoun वर्ड्स दिए हुए हैं, यहाँ पर नाउन दिए हुए हैं, किस नाउन के प्लेस पर हम कौन से Pronoun वर्ड का यूज करते हैं वो यहाँ पर लिखना है। अभी हमने चार्ट में देखा हम किन नाउन्स की प्लेस पर कौन से Pronoun वर्ड्स का यूज कर सकते हैं। So simple and easy activity है, इसे बच्चे इजीली कर सकते हैं। जैसे यहाँ दिया है Raj, so Raj is a boy, so boy की जगह हम यूज कर सकते हैं ही Pronoun का, तो यहाँ पर लिखना है ही। नेक्स्ट है रानी एंड आई, सो हम खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं किसी अदर फ्रेंड के साथ। जैसे यहाँ पर दिया है रानी, क्योंकि यहाँ पर हम खुद भी इन्वॉल्व हैं। जहाँ पर हम खुद इन्वॉल्व होते हैं, मोर देन वन पर्सन की बात होती है, वहाँ पर हम Pronoun वर्ड यूज करते हैं वी, तो यहाँ पर हम लिखेंगे वी। नेक्स्ट है lion, so lion is a animal and animals के लिए हम यूज करते हैं इट का। नेक्स्ट है car, it's a non living thing, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे इट का। नेक्स्ट है मदर, सो मदर की जगह हम Pronoun यूज करेंगे शी। नेक्स्ट है फादर, फादर की जगह हम यूज करेंगे ही। नेक्स्ट है पेंसिल, ये नॉन लिविंग थिंग है, यहाँ पर हम यूज करेंगे इट। नेक्स्ट दिया है जॉन एंड लिली, तो यहाँ पर हम टू पर्सन्स की बात कर रहे हैं। मोर देन वन पर्सन की जब हम बात करते हैं तो या तो हम वहाँ पर Pronoun वी का यूज करते हैं या दे का, लेकिन वी का यूज हम कहाँ पर करते हैं जहाँ पर हम खुद भी इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन यहाँ पर हम खुद इन्वॉल्व नहीं हैं। तो यहाँ पर है जॉन एंड लिली, किन्हीं टू पर्सन की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे दे Pronoun का। नेक्स्ट है मोना एंड आई, सो यहाँ पर अगेन हम खुद इन्वॉल्व हैं किसी अदर पर्सन के साथ, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे वी Pronoun का। नेक्स्ट है ट्री, सो ट्री की जगह हम यूज करेंगे इट का।
नेक्स्ट है बर्ड, यहाँ पर भी हम इट का यूज़ करेंगे। एंड लास्ट में है Siya, Siya is a girl, तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे she Pronoun का। इस तरह की सिंपल एंड इजी वर्कशीट के थ्रू आप इजीली बच्चों को समझा सकते हैं किन नाउन्स के प्लेस पर हम किन Pronoun वर्ड्स का यूज़ करते हैं। एंड जब इस तरह से आप बच्चों को सिंपल वर्कशीट्स के साथ करने के लिए देंगे तो बच्चों को ईजिली समझ में भी आ जाएगा एंड बच्चे इंटरेस्ट के साथ भी करेंगे। तो इस तरह से आप बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next practice worksheet. Circle the pronouns in given sentences. यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं, सिंपल एंड इजी सेंटेंसेस है। अगर बच्चे ग्रेड 1 में हैं तो वो इन्हें ईजिली पढ़ सकते हैं। इन सेंटेंसेस में बच्चों को प्रोनाउंस को फाइंड करना है। जैसे फर्स्ट सेंटेंस दिया है she likes to dance, तो यहाँ पर कौन सा Pronoun वर्ड होगा? हमने अभी Pronoun वर्ड्स देखे हैं he, she, it, I, you, we and they. तो यहाँ पर कौन सा Pronoun वर्ड है? शी, तो यहाँ पर हमें सर्कल करना है। नेक्स्ट है it is blue in colour, so यहाँ पर Pronoun वर्ड है इट, तो यहाँ पर सर्कल करना है। नेक्स्ट है दे आर प्लेइंग, सो यहाँ पर Pronoun वर्ड है दे। नेक्स्ट है we are in grade 1, so we is a Pronoun word. He is my friend, यहाँ पर ही Pronoun वर्ड है। एंड लास्ट दिया है I am 6 years old, so यहाँ पर Pronoun है आई। इस तरह से आप बच्चों को Pronoun की प्रैक्टिस करा सकते हैं। एंड आप बच्चों को क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, जैसे she Pronoun का यूज़ हम कहाँ पर करते हैं, इट का, दे का, वी का, इन Pronoun वर्ड्स का यूज़ हम कहाँ पर करते हैं। जब आप इस तरह से बच्चों को पूछेंगे तो बच्चों को और अच्छे से प्रैक्टिस होगी। Here is the next question, match the words with the Pronoun. यहाँ पर नाउन वर्ड्स दिए हुए हैं, यहाँ पर Pronoun दिए हैं। किन नाउन्स के प्लेस पर हम कौन से Pronoun का यूज़ कर सकते हैं, उन्हें मैच करना है। जैसा फर्स्ट दिया है you and I, so I means हम खुद भी इन्वॉल्व हैं, तो यहाँ पर आएगा you and I की जगह हम यूज़ करेंगे we Pronoun का, तो यहाँ पर हम इसे मैच करेंगे। नेक्स्ट है राम एंड राज, सो हम किन्हीं टू पर्सन्स के अबाउट बात कर रहे हैं, लेकिन इसमें हम खुद इन्वॉल्व नहीं है, तो यहाँ पर यूज होगा दे का। नेक्स्ट है अ ट्री, सो ट्री की जगह यूज़ करते हैं इट का। अ गर्ल, सो गर्ल की जगह यूज़ करते हैं she Pronoun का। नेक्स्ट है my friend, सो यहाँ पर ही भी हो सकता है फ्रेंड या शी भी हो सकता है, तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे you Pronoun का। नेक्स्ट है Rohan, so Rohan is a boy, तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे Pronoun ही का। इस तरह से भी आप बच्चों को इजीली समझा सकते हैं किन नाउन्स के प्लेस पर हम किन Pronoun वर्ड्स का यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से आप बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next one, fill in the blank with correct Pronoun. यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक के फॉर्म में एक्टिविटी दी हुई है। यहाँ पर बच्चों को करेक्ट Pronoun को फिल करना है। जैसे यहाँ पर जो भी नाउन वर्ड्स दिए हैं उनके अकॉर्डिंग बच्चों को यहाँ पर Pronoun लिखना है। जैसे फर्स्ट है blank is my mother, so mother के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, शी का, तो यहाँ पर आएगा she is my mother. Next है blank is my pen, so pen is a non living thing, यहाँ पर आएगा इट का, it is my pen. Next दिया है वेयर आर ब्लैंक गोइंग, तो यहाँ पर हम यू का भी यूज़ कर सकते हैं एंड we का भी यूज़ कर सकते हैं, वेयर आर यू गोइंग और वेयर आर वी गोइंग। नेक्स्ट है Peter and John are my classmate, blank are neighbour, तो यहाँ पर हम किन के अबाउट बात कर रहे हैं, पीटर एंड जॉन के about. So Peter and John, इसमें हम खुद इन्वॉल्व नहीं है, तो यहाँ पर आएगा दे, तो Peter and John are my classmate and यहाँ पर आएगा they are neighbour.
नेक्स्ट है Sona is my sister blank are reading book together. तो यहाँ पर Pronoun आएगा we. Sona is my sister and we are reading book together. तो इस तरह से आप बच्चों को फिल इन द ब्लैंक के फॉर्म में भी एक एक्टिविटी करने के लिए दे सकते हैं। Here is the next question, replace the underline noun with correct pronoun. यहाँ पर जो भी अंडरलाइन नाउन है उनकी प्लेस पर हम कौन से Pronoun वर्ड का यूज कर सकते हैं वो यहाँ पर लिखना है। जिससे फर्स्ट दिया है Rohan has new shoes. So Rohan is a boy, तो यहाँ पर हम बॉय के प्लेस पर यूज कर सकते हैं ही का। नेक्स्ट है Aadi and Ved are cousins. So यहाँ पर टू पर्सन्स की बात हो रही है, अगेन यहाँ पर हम खुद इन्वॉल्व नहीं है तो यहाँ पर हम यूज करेंगे दे का। नेक्स्ट है mom and I went to the zoo. So mom and I यहाँ पर खुद इन्वॉल्व है तो यहाँ पर आ जाएगा वी, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं we went to the zoo. Next है द डॉग लाइक्स बोन. यहाँ पर दिया है the dog, so dog is a animal, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे इट। नेक्स्ट दिया है Anvi has a new dress. So Anvi is a girl, तो यहाँ पर आएगा शी। नेक्स्ट है Anay, Ajay and I are going to the library. So यहाँ पर थ्री पर्सन्स की बात हो रही है लेकिन यहाँ पर हम खुद भी इन्वॉल्व है तो यहाँ पर हम यूज करेंगे Pronoun वी का, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं we are going to the library. इस तरह से इजीली आप बच्चों को डिफरेंट वर्कशीट्स के थ्रू Pronoun की प्रैक्टिस करा सकते हैं एंड इजीली आप बच्चों को लर्न करा सकते हैं किन नाउन वर्ड्स की जगह हम किन Pronoun वर्ड्स का यूज़ करते हैं। तो इस तरह से आप इजीली बच्चों को एक्सप्लेन कर सकते हैं, उसकी डेफिनेशन लर्न करा सकते हैं एंड साथ ही साथ आप बच्चों को समझा सकते हैं किन नाउन्स की जगह किन Pronoun वर्ड्स का हम यूज़ कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को subscribe करना एंड अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर जरूर करना। हम मिलते हैं एक अच्छे से नई वीडियो के साथ। Till then bye bye, take care.